Hey guys, welcome again. आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही यम्मी और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी। इसका नाम है bread chaat. तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। अब bread chaat बनाने के लिए हमने एक बाउल ले लिया है और उसके अंदर हम डाल देते हैं एक कटोरी बेसन। इसके साथ में हमने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर मिला लिया है। फिर हम डालेंगे इसमें एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, एक चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट। फिर इसमें हम डालते हैं आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, और इसके साथ में हम डालते हैं आधा टीस्पून अमचूर पाउडर, और फिर हमने मिक्स किया है आधा टेबलस्पून अजवाइन, और ये हमने थोड़ा सा चाट मसाला डाला है, और इसके साथ में हमने नींबू का रस डाला है। अब इन्हें क्या करते हैं, हम पानी डाल के अच्छी तरह मिक्स कर देते हैं। अब इसका हम एक फ़ाइन बैटर तैयार कर देते हैं, न ज़्यादा गाढ़ा न ज़्यादा पतला, जैसे हम पकौड़े का बैटर बनाते हैं ना उसी तरह। देखिए बिल्कुल रेडी है बैटर। अब हम क्या करते हैं, ब्रेड लेते हैं और इसे कटर की हेल्प से कट करते हैं। हमने हार्ट शेप लिया है, आप चाहें तो गोल किसी कटोरी का यूज़ भी ले सकते हैं, पर हमने इसलिए लिया है कि बहुत दिखने में सुंदर लगता है। तो इसी तरह हम सारी ब्रेड्स को कट करेंगे और ध्यान रखिए ये सारी ब्रेड्स के जो आउटर पोर्शन है इन्हें हम वेस्ट नहीं करेंगे, किसी और रेसिपी में यूज़ ले लेंगे। अब हम एक पैन लेंगे जिसमें हम एक टेबलस्पून घी को गर्म करेंगे और साथ ही साथ जो बैटर हमने रेडी किया था उसे एक प्लेट में निकाल देंगे, जिससे कि जो ब्रेड है उसके स्लाइसेस अच्छी तरह डिप हो सकें। ये देखिए इसी तरह डिप करना है और फिर उसे पैन में डाल के शैलो फ्राई करना है। इसी तरह आप सारे स्लाइसेस डालिए, डिप कीजिए, अच्छी तरह कोट कीजिए इसके अंदर, ये देखिए इसी तरह, और फिर इसे आप शैलो फ्राई करें उस पैन में। देखिए इसी तरह बिल्कुल मीडियम फ्लेम रखना है आपको, जिससे ये दोनों साइड से अच्छी तरह फ्राई हो जाए। और फिर साथ साथ इसे आप पलटते भी जाएं, देखिए इसी तरह। ये देखिए इसी तरह। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और इन्हें किसी प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ब्रेड हमारी रेडी हो चुकी है। अब सिर्फ टॉपिंग की बारी है, तो इसे हम निकाल लेते हैं इसी तरह। टॉपिंग के लिए हम इसके ऊपर डाल देते हैं टमाटर, ये हमने इस पीसेस में कट कर दिए हैं और इसी तरह हम सारी ब्रेड स्लाइसेस के ऊपर ये टमाटर डाल देते हैं। इसी के साथ हम इसके ऊपर डालेंगे प्याज। ये देखिए प्याज को भी हमने बारीक कट कर दिया है इसी तरह। आप मानिए बहुत ही अच्छी रेसिपी बनने वाली है। फिर इसके ऊपर हमने डाला है अनार, ये थोड़े से अनार डाले हैं। फिर इसके ऊपर हम चिली फ्लेक्स डाल लेते हैं, आप चाहें तो मिक्स हर्ब का यूज़ भी ले सकते हैं। देखिए कितना डिलीशियस लग रहा है। फिर हम थोड़ी सी गार्निशिंग धनिए से कर लेते हैं, थोड़ी सी नमकीन डाल देते हैं, जो आती है ना बारीक नमकीन पतली सी, वो डाल दी है। अब आती है चीज़ की बारी। अब इसके ऊपर हम डालने वाले हैं चीज़। ये पूरा हमने चीज़ ग्रेट करके डाल दिया है। अमूल की स्लाइसेस होती है ना, वो हमने इसके ऊपर ग्रेट करी है। देखिए इसी तरह। देखा ना कितनी झटपट ये रेसिपी तैयार हो गई। मेरे फैमिली मेम्बर्स को तो ये रेसिपी पसंद आई, एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करना, आपके फैमिली मेम्बर्स को भी पसंद आने वाली है। और अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। तो enjoy and have a nice day.